Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका यूपी police constable का एग्ज़ाम होने वाला है 18 फरवरी 2024 को, उसी के सामान्य अध्ययन और यूपी जीके के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, यूपी police constable की एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी गई है। 18 फरवरी 2024 को एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ उनतालीस दिन शेष हैं। दिसंबर 2023 का अंत हो चुका है और जनवरी 2024 की शुरुआत हो चुकी है और आज तारीख हो गई है 12 जनवरी। आज मैं आप लोगों के लिए सामान्य अध्ययन और उत्तर प्रदेश जीके के कुल 60 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 60 क्वेश्चंस में 55 क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा कि सामान्य अध्ययन और उत्तर प्रदेश जीके की जो आप लोगों की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो इस टेस्ट को पूरा लगाएगा, बीच में छोड़कर आप लोगों को नहीं जाना है, ठीक है। सेशन को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। तो एक क्वेश्चन के लिए आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के इस सेशन में पहला क्वेश्चन हमारा रहेगा, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुख था भक्ति, मूर्ति पूजा और यज्ञ, सी है प्रकृति पूजा और यज्ञ, डी है प्रकृति पूजा और भक्ति। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, प्रकृति पूजा और यज्ञ। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन हमारा है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? ऑप्शन हैं आपके तक्षशिला, बी है अतरंजी खेड़ा, सी है कौशाम्बी, डी है हस्तिनापुर। पेपर में छपने वाला क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। जो भी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सेशन को शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दिल्ली की कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में उन्नत प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति में बना है? ऑप्शन हैं आपके अशोक, बी है चंद्रगुप्त, डी है हर्ष, डी है अनंगपाल। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था जिसे बंगाल की आम जनता ने अराजकता से मुक्ति दिलाने के लिए चुना था? ऑप्शन है आपके गोपाल, बी है धर्मपाल, सी है देवपाल, डी है नारायणपाल। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे।
जो बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन हमारा है, जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार ओ डायर को निम्न में से किसने मार डाला? पृथ्वी सिंह आजाद, बी है सरदार किशन सिंह, सी है उधम सिंह, डी है सोहन सिंह जोश। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। उधम सिंह आपका सही आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन पर आप लोग फाइव स्टार लगा लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन है गाइस, किस आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों दोनों का समर्थन मिला था? चंपारण सत्याग्रह, बी है विभाजन विरोधी आंदोलन, सी असहयोग आंदोलन, डी है भारत छोड़ो आंदोलन। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, असहयोग आंदोलन। देखिए आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ अड़तीस दिन शेष हैं, तो अड़तीस दिनों में आप लोगों को कैसे पढ़ाई करनी है उस पर ध्यान दीजिएगा। सबसे ज़्यादा रिवीजन पर फोकस कीजिए और सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस पर फोकस कीजिए। क्वेश्चंस को शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से हल करने की कोशिश कीजिए, चाहे मैथ हो या रीजनिंग हो या हिंदी हो। तो शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से आप जितने भी क्वेश्चंस हल करेंगे उसमें आपको टाइम ज़्यादा मिल जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आप लोग हल कर पाएंगे पेपर में और कट ऑफ में आप लोग आ जाएंगे। लगभग इस बार ये मान के चलिए पैंतीस लाख प्लस फॉर्म पड़ेगा। लास्ट वैकेंसी दो हज़ार अठारह में आई थी, तो पाँच साल के बाद ये वैकेंसी आई है, अगले पाँच साल कोई वैकेंसी नहीं आने वाली है। तो पढ़ाई में अच्छे से लग जाइए आप लोग। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि माउंट एटना, जिसे यूरोप का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है, यह निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? परीक्षा में छपने वाला question, Portugal, Spain, Greece, Italy. तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, इटली। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सी एक आग्नेय चट्टान नहीं है? ग्रेनाइट, नाइस, इनावा, बेसाल्ट। कौन सी एक आग्नेय चट्टान नहीं है ये आपको बताना है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए नाइस जो है ना ये एक चट्टान नहीं है, तो ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सेशन को शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण बोटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहां पर है? देखिए अगर आप लोगों ने हमारे हिंदी के सारे प्रैक्टिस सेट देख लिए ना, एक भी क्वेश्चन आप लोगों का मिस नहीं होगा, एक भी क्वेश्चन। मैंने आप लोगों को हिंदी के काफी प्रैक्टिस सेट करवा दिए हैं, अब आप लोगों के स्टार्ट हो गए हैं सामान्य अध्ययन के प्रैक्टिस सेट, इनको भी देखिए आप लोग। वो क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रहा हूं जो कि आपकी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, जो परीक्षा में टच होते हैं, वही क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रहा हूं। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कोलकाता आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, मानस राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क ये कहां पर अवस्थित है? मध्य प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल। मानस राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क ये कहां पर अवस्थित है ये आपको बताना है।
मानस राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क जो है ना, ये असम में अवस्थित, तो असम आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है गंगा का मैदान, ट्रांस हिमालय, पश्चिमी घाट, मध्य भारत। भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है, यह आपको बताना है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, पश्चिमी घाट। अगला क्वेश्चन देखेगा, साइलेंट वैली परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, केरल, तमिलनाडु। साइलेंट वैली परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पर आप लोग टेन स्टार लगा लीजिए, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, केरल आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारत में नागरिकों के लिए निर्धारित मत देने का न्यूनतम आयु क्या है? अठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष, सोलह वर्ष या बीस वर्ष। सारे के सारे क्वेश्चन यूनिक हैं, बिल्कुल एग्जाम के लेवल के, न्यू पैटर्न पर आधारित। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, अठारह वर्ष। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सरकारिया आयोग का सदस्य था? V Shankar, K Hanumanthaiah, doctor S R Sen, D है ओ बी अलगेशन। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, doctor S R Sen, option number C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में निर्वाचनों का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण किसमें निहित है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय, भारत की संसद, भारत के निर्वाचन आयोग, डी है मुख्य निर्वाचन आयुक्त। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, भारत के निर्वाचन आयोग। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद गठन करने के लिए अधिकृत है? संसद, राष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, प्रधानमंत्री। कौन अंतर्राज्यीय परिषद गठन करने के लिए अधिकृत है? तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि राष्ट्रपति आपका सही आंसर हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत है राज्यों का संघ, एकात्मक विशिष्टताओं वाला संघीय राज्य, सी संघीय विशेषताओं वाला संघीय राज्य, डी संघीय राज्य। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, राज्यों का संघ।
अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्च नहीं किया जा सकता है? संसद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्च नहीं किया जा सकता है? तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। संसद आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, गरीबी हटाओ का आह्वान किस पंचवर्षीय योजना में सम्मिलित किया गया था? चौथी, पांचवी, छठी या सातवीं? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन हमारा है, कृषि एवं ग्रामीण विकास क्रियाओं की सभी प्रकार की साख आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाली एकमात्र संस्था है? आरबीआई, नाबार्ड, एआरडीसी, नेफेड। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नाबार्ड आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन हमारा है, क्वेश्चन है एफएम प्रसारण बैंड खालिस्तान के बीच होता है। एच एफ रेंज, वी है V H F range, C है U H F range, D है उपयुक्त सभी। एफएम प्रसारण बैंड खालिस्तान के बीच होता है, ये आपको बताना है। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि V H F range. Next question की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, टेप रिकॉर्डर में टेप की चाल कितनी होती है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। टेप रिकॉर्डर में टेप की चाल कितनी होती है ये आपको बताना है। तो टेप की चाल होती है चार दशमलव सेंटीमीटर प्रति सेकेंड। ऑप्शन नंबर डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन हमारा है, नदी के प्रभाव को मापने के लिए निम्न में से किसका उपयोग होता है? इस क्वेश्चन पर आप लोग फाइव स्टार लगा लीजिए, पेपर में छपने वाला question. Beaufort scale, cusec, Richter scale, anemometer. नदी के प्रभाव को मापने के लिए निम्न में से किसका उपयोग होता है ये आपको बताना है। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि क्यूसेक। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखेगा। सो गाइस क्वेश्चन हमारा है कि सुपरसोनिक स्पीड मापने का यूनिट क्या है? Mach, knot, Richter, hertz. Supersonic speed मापने का यूनिट क्या है ये आपको बताना है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, मैक।
बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, खाद्यान्नों के संरक्षण हेतु निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? Vinegar, sodium chloride, potassium permanganate, sodium benzoate. खाद्यान्नों के संरक्षण हेतु निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है, ये आपको बताना है। जल्दी से आंसर दीजिए बच्चे। देखिए आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं, तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, सोडियम बेंजोएट। अगला क्वेश्चन हमारा, किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? हाइग्रोमीटर, पायरोमीटर, पेरिस्कोप, हाइड्रोमीटर। जल्दी से आंसर दे सभी बच्चे। किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, हाइग्रोमीटर का। अगला क्वेश्चन हमारा, वह कौन सी पर्यावरणीय परत है जो विकिरण को वापस पृथ्वी में प्रत्यावर्तित करती है? क्या आंसर होगा? परीक्षा में छपने वाला क्वेश्चन। आप लोगों के पास सिर्फ अड़तीस दिन शेष हैं। अगर आपका सपना पुलिस में जाना जाने का है तो सिक्सटी क्वेश्चंस में सिक्सटी क्वेश्चंस में फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस के जवाब देकर बताइएगा हमें, तब मैं जानूं। जल्दी से आंसर इस क्या आंसर होगा? तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, स्ट्रेटोस्फीयर, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य यूडीएवाई योजना के लिए समझौता ज्ञापन एमयू पर हस्ताक्षर करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड। इस राज्य का नाम है झारखंड। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। सो गाइस क्वेश्चन हमारे महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो ये वाला क्वेश्चन देखिएगा, काफी यूनिक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पर आप टेन स्टार लगा लीजिए, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने? तो ये बने थे वर्ष 1924 में। तो ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। क्वेश्चन हमारा है कि क्रीमी लेयर ये संबंधित है, क्रीमी लेयर किससे संबंधित है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो क्रीमी लेयर है ना, सामाजिक एवं आर्थिक हालात से संबंधित है। तो जो भी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है तीन दिसंबर 2021 को खादी और ग्राम ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किस उत्तर पूर्वी राज्य में आर I H H V परियोजना की शुरुआत की गई है? असम, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, मणिपुर आपका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेगा, 13 दिसंबर 2021 को किस राज्य संघ शासित क्षेत्र ने 13 दिसंबर 2021 को किस राज्य संघ शासित क्षेत्र ने जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण पर एक पूर्ण पाठ्यक्रम विकसित किया और संबंधित पाठ्यक्रम शुरू करने वाला पहला राज्य भी बन गया है? पंजाब, जम्मू और कश्मीर, गोवा, महाराष्ट्र। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। महाराष्ट्र आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम ये कहां पर स्थित है? नई दिल्ली, हैदराबाद, इलाहाबाद, कानपुर। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम ये कहां पर स्थित है? ये स्थित है हैदराबाद। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। देखिए क्वेश्चन बहुत ही यूनिक है जो कि आपकी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। 19 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के झांसी के गरौठा में कितने मेगावाट के ultra mega solar park park की आधारशिला रखी गई है? 600 मेगावाट, 800 मेगावाट, 650 मेगावाट, 700 मेगावाट। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 600 मेगावाट। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है, रक्त लाल दिखाई देने का कारण क्या होता है? प्लाज्मा, कतिपय स्रावों का होना, लोहिताणु, लोहिताणु, हीमोग्लोबिन। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। हीमोग्लोबिन आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, सात सॉरी सत्रह दिसंबर 2021 को किस राज्य सरकार ने तमिल थाई वाजथु गीत को राज्य गीत घोषित किया? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, कर्नाटक। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, 25 नवंबर से 5 दिसंबर 2021 के मध्य स्पेन में आयोजित डेविस कप 2021 का खिताब मारिन सिलिच को पराजित कर किसने जीता? ये आपको बताना है। तो ये जीता है Daniil Medvedev. Option number D जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी। अड़तीसवां क्वेश्चन हमारा है, गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार किससे संबंधित है? गोल्डन पे, पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार ये किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो ये संबंधित है पत्रकारिता से। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। लिंक पर जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए और जल्दी से व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। जो भी अपडेट रहती हैं सारी अपडेट आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर ही दी जाएंगी। क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक पंडित भीमसेन जोशी ये कहाँ से संबंधित हैं? बनारस घराने से, किराना घराने से, लखनऊ घराने से, रामपुर घराने से।
तो ये संबंधित है किराना घराने से। ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्वेश्चन हमारा है निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? बिरजू महाराज, किशन महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी। निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। किशन महाराज आपका सही आंसर हो जाएगा। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूची के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक तरफ है, एक तरफ है मेला त्योहार, दूसरी तरफ है आयोजन स्थल। सबसे पहले मैं आंसर क्लियर कर देता हूं। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाए। अब देखिए सुमेलित कैसे करना है वो जान लीजिए। सुमेलित करने के लिए देखिए वटेश्वर जो है ना, इसका पशु मेला से हो जाएगा, करेक्ट है। और इसके बाद वाराणसी ध्रुपद मेला, अंबेडकर नगर गोविंद साहिब मेला, प्रयागराज माघ मेला। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। उसी प्रकार से अगला क्वेश्चन देखेगा, एक तरफ है लोकगीत, दूसरी तरफ है क्षेत्र। अगर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाए पेपर में, सबसे पहले आप लोग ये पता लगाए कि किस चीज़ से क्या मेल खा रहा है। तो इसमें आपका जो सी वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आप देखिए सुमेल कैसे करना है वो भी जान लीजिए। पूर्वांचल का हो जाएगा विरहा, ब्रजभूमि का रसिया, बुंदेलखंड का आल्हा, अवध का कजरी। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य कौन सा है? धोबिया, राई, सायरा, उपयुक्त सभी। उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य की बात हो रही है, सोच समझ कर आंसर दीजिएगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी कि धोबिया, राई और शायरा, ये सभी है ना उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य हैं। अब देखिए इसमें भी इसमें सुमेलित करने के लिए बोला जा रहा है तो आंसर क्या होगा देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा इसमें भी आपका। अब देखिए सुमेल कैसे करना है वो भी जान लीजिए आप लोग। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ध्यानपूर्वक देखिएगा सभी बच्चे। देखिए इसमें 1926 भारत संगीत संस्थान की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ बासठ में राज्य ललित कला अकादमी की स्थापना हुई थी। इसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना हुई थी। 1975 में भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई थी। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, मिर्जापुर प्रसिद्ध है कजरी के लिए, चरकुला नृत्य के लिए, पवारा के लिए, नकटा के लिए। मिर्जापुर प्रसिद्ध है, देखिए मिर्जापुर जो है ना ये कजरी के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? कजरी के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बिरजू महाराज कथक, वी है आला मोहबा, सी है अमजद अली खान सरोद, डी है विरहा कन्नौज।
इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा option number D, Viraha Kannauj. अगला क्वेश्चन हमारा है, कौन सा शास्त्रीय नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित है? कथक, भरतनाट्यम, ओडिसी, कुचिपुड़ी। कथक आपका सही आंसर हो जाएगा, जो कि उत्तर प्रदेश से संबंधित है कथक नृत्य। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है, टेन स्टार लगा लीजिए इस क्वेश्चन पर, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। वाराणसी, विंध्याचल, मेरठ, सहारनपुर। तो सहारनपुर आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली किस बोली के क्षेत्र हैं? छत्तीसगढ़ी, बघेली, ब्रजभाषा, अवधी। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यानी अवधि आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन, निम्न में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। Kajri Rohilkhand, option number C जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन है पूर्वी यमुना नहर का कार्य किस मुगल बादशाह ने प्रारंभ करवाया था? ऑप्शन हैं आपके हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर चार की ओर जा रहे हैं यानी कि शाहजहां, वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, सरयू नहर परियोजना से उत्तर प्रदेश का कौन सा भाग लाभान्वित होता है? पूर्वी भाग, पश्चिमी भाग, मध्य भाग, बुंदेलखंड। इस क्वेश्चन पर आप लोग फाइव स्टार लगा लीजिए, पेपर में छपने वाला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा पूर्वी भाग, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर बना है? चंबल, सोन, बेतवा, रामगंगा। रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर बना है ये आपको बताना है। तो ये जो बांध है ना, ये बेतवा नदी पर बना है। किस नदी पर बना है? बेतवा नदी। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगर आपको वर्दी चाहिए तो बहुत ही ईमानदारी के साथ में बताइएगा कि इन साठ क्वेश्चंस में आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के सही जवाब दिए हैं, इतना बताइएगा हमको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सी नहर उत्तर भारत व मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है? मध्य गंगा नहर, बी है डू है शारदा नहर, सी है टेहरी परियोजना, डी है के नहर। कौन सी नहर उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है ये आपको बताना है। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर चौथे पे जा रहे हैं यानी कि के नहर, वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी।
क्वेश्चंस बहुत ही यूनिक और अच्छे लेवल के मैं आप लोगों के ला रहा हूं, जो कि आपकी किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे, ये मेरी गारंटी है। ललितपुर बांध किस नदी पर बनाया गया है? चंबल, टोस, सहजात, केन। ललितपुर बांध किस नदी पर बनाया गया ये आपको बताना है। तो देखिए ललितपुर जो बांध है ना, ये शहजाद नदी पर बनाया गया, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आगरा नहर से कितने राज्य लाभान्वित होते हैं? चार, तीन, पांच या दो? तो आगरा नहर से कुल चार राज्य लाभान्वित होते हैं, तो पहला ऑप्शन जो है आपका यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध किस नदी पर बना है? चंबल, रिहंद, सोन, रामगंगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दूसरा वाला ऑप्शन यानी कि option number B Rihand. Rajghat बांध, राजघाट बांध व नहर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? चंबल, टोस, गंगा, बेतवा। राजघाट बांध व नहर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेंगे। तो जो भी विद्यार्थी चौथे वाले ऑप्शन पे जा रहे हैं यानी बेतवा पे, सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बेतवा नहर किस स्थान से निकलती है? नरोरा, पिपरी, पारीछा, फैजाबाद। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा पारीछा, तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, हथनी कुंड बैराज किस नदी पर बना हुआ है? गंडक, यमुना, अलकनंदा, चंबल। जो भी अभ्यर्थी दूसरे वाले ऑप्शन पे जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो इसमें हम लोगों ने सामान्य अध्ययन और उत्तर प्रदेश जीके के कुल 60 क्वेश्चंस डिस्कस किए, तो 60 में टारगेट था आज का 55 का। मान लीजिए अगर आप 55 क्वेश्चंस के जवाब ना दे पाए, सिर्फ 50 क्वेश्चंस के ही जवाब दे पाए, फिर भी आप लोगों की जो तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो एग्जाम आप लोगों का 18 फरवरी को आयोजित किया जाएगा। आप किसी भी कोचिंग संस्थान से तैयारी अगर कर रहे हैं तो करते रहिए, अगर आप ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन भी तैयारी आप लोग करते रहिए। मैं बस आप लोगों को ये बोलना चाहूँगा, जो भी मैं आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट ला रहा हूँ हिंदी के, सामान्य अध्ययन के, उत्तर प्रदेश जीके के, उन सभी प्रैक्टिस सेट को देखिए, देखते रहिए और हमें सबसे ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से सपोर्ट कीजिए आप लोग, और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।